नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ रे नुमाथ हो नंदीश संधू और रश्मी देसाई टीवी की दुनिया का एक ऐसा क्यूट कपल जिसे एक वक्त में साथ में काफी पसंद किया जाता था फैंस जोडी को और स्क्रीन के साथ साथ आफ स्क्रीन भी देखना काफी पसंद करते थे लेकिन अचानक इन दोनों के रिष्टे को लग गई थी किसी की नजर जी हां कभी एक दूसरे के प्यार में पागल रश्मी देसाई और नंदीश संदु ने अचानक से ले लिया था अलग होने का फैसला लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी हसीना थी जिसकी वजह से ये क्यूट सकपल अलग हो गया था जी हां रश्मी देसाई का आशिया ना उजारने वाली हसीना का नाम है अंकिता शौरी रश्मी और नंदीश के तलाख के लिए एक्स ब्यूटी क्वीन अंकिता शौरी जिम्मेदार थी जिन से नंदीश की नजदी किया थी अंकिता शौरी मिस इंटरनाशनल 2011 रह चुकी है और अब वो मॉडलिंग करती है जब रश्मी को इनके अफैर की बात पदा चली तो उन्होंने नंदीश से अलग होने की बात कही और वो इसके लिए मना भी नहीं कर पाए ऐसा भी सुनने में आया कि मॉडल अंकिता शौरी की वज़ा से ही नंदीश संदू और अश्मी देसाई की बीच दूरिया बढ़ी है चली जानते हैं कि आखिर अंकिता शौरी है कौन अंकिता शौरी और नंदीश संदू को कई इवेंट में एक साथ देखा गया था जिम नंदीश और अश्मी की बीच की दूरिया बढ़ती जा रही थी तब इस सुनने में आया था कि उन्हें अंकिता और नंदीश की नजदी किया पसंद नहीं आ रही है कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि रश्मी अपने और नंदीश के बिखरे रिष्टे को सवारना चाती है लेकिन अंकिता की वजल से उन्होंने अपना फैसला बदल लिया था अपनी बोल तस्वीरों से संसनी मचाने वाली अंकिता शौरी पेशे से एक मॉडल है नंदीश के अलावा अंकिता अपनी ड्रेसिंग सेंस को लेकर काफी चर्चा में रहती है उनकी बैकलिस फोटो ने मचादी थी संसनी अपनी बोल तस्वीरों से अकसर अंकिता शौरी सोशल मीडिया पर धमाल मचाती रहती है बेहत ग्लैमरेस हैं अंकिता शौरी जी हाँ अंकिता शौरी काफी ग्लैमरेस है और उनकी अदाई देख कर तो कोई भी खायल हो जाएगा अंकिता शौरी ने साल 2011 में ब्यूटी पेजिंट मिस इंडिया इंटरनाशनल का खिता अब अपने नाम किया था अंकिता शौरी इंडिनों घर पर ही है और वो जम कर मी टाइम बिता रही है अंकिता इस बीच लॉकडाउन के सारे रूल्स को फॉलो कर रही है देखने में बेहत हाट और ग्लैमरेस अंकिता की फोटोस देख कर आप भी हैरान रह जाएंगे बला की खूबसूरत इस हसीना को चाहने वालों की कमे भी नहीं है अंकिता अकसर अपनी बोल्ड इमेज और लुक्स को लेकर चर्चा में बनी रहती है आपको हमारी कबर कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आँकर जरूर बताएगा